नमस्कार मित्रो मैं देवस पंडा आज पुना आपके सामने उपस्तित हुआ एक नया टॉपिक लेके मित्रो आज हम चैप्चा करने वाले हैं पन्ना रत्ना को धारन करने की वीधी के बारे में यह इससे पहले मैंने दो वीडियो पन्ना पर और बनाया है पन्ना रत्ना पर समय को सब्सक्राइब करने के पन्ना करना हमें तो छीवण सरे ऐसे पहले ऊजड हमें इस मेरे शेजरा करने के अज पन्ना रतन को धारन करने की वीधी को समझें पहले चेनल को остав reference नहीं किये हैं मित्रों तो कर्यागे से सब्सक्राइब जरू कर दें मैं a усing जरू हो सके तो शेर दिरें जिससे पिर और काम आवे और बेल आइकोन का बटन को प्रेस भी करिए मडवां के अपनी कनिष्टी का छोटी उमली में धारन किया जाता है मित्रों पन्ना धारन करने से पहले आपको एक दिन पुर इसे कच्छे दूद्ध या गंगा जल्म में इसे दुबा के छोड़ दिया जाता है सबोझ यदि आपको कल धारन करना तो आज इसे आप कच्छे दूट या गंगा जल में दुबाक रख दीजिए और दूसरे दिन जब धारन करने के समय में वहां से निकाल के एक कपड़े साप कर लीजिए इसको इस प्रकार आप इसका एक सुद्धी करन की पत्विया किया जाता है ऐसा करने से रतना सुद्ध हो जाता है इसमें जो नाकर ठीक है मित्रो उसके बाद भगवान विष्णु को चुकि पन्ना बुद्ध कर अतना बुद्ध के अधी देवता भगवान विष्णु है तो भगवान विष्णु को पीले रंग का पुष्प चड़ाए और सुनधित अगरवत्यों से पुजा अर्चना कीजिए पुजा दो अन्त बता देता हूं ओम ब्राम बृंब सब्ध्धाए नमा इसका आप जम कर लीजे तर पर से ब्द्धो मेरे इस पन्हुद्ध को धारण कर रहे हुं मुझे बूजे मुझे इस यह ज reboundकल दारां करें उसके चा सब्द्धन कर लिए अरो जेसा जेष्टा और रेवती नक्षट्र ये तीनों में किसी भी एक नक्षट्र में आप इसे धारन कर सकते मितों बहुत सिंपल विधी है इस विदी के निमनार्ण साहब आप इसे धारन करेंगे तो आप इसको यह आपको सकरात्मक प्रफाव जरूर प्रतान करेंगा मितों तो इसके साथ आज यहीं विराम देते हैं मितों कल्ब अपन चर्चा करेंगे असली पर्णना और नकली पर्णने की क्या पहचान होती हम कैसे परचाने की कुन से असली है ठीक है मितों तो इसके साथ मैं आपसे विजा लेता हूं जय मातरी नमस्कार धन्यवाद